स्वागत है बच्चों हमारे चैनल पर। हम आपके लिए कक्षा छः से सात प्रवाह कार्यपुस्तिका विषय हिंदी में से कार्यपत्रक नंबर बावन लेकर आए हैं। इससे पहले कार्यपत्रक इक्यावन तक हमने अपने चैनल पर डाल दिए हैं। यदि आपने नहीं देखे हैं तो अवश्य देखें। इस कार्यपत्रक में कहानी पढ़कर तुलनाओं के आधार पर निष्कर्ष निकाल पाने की दक्षता दी हुई है। इसमें कुछ पढ़ने के लिए दिया हुआ है, उसको पढ़कर देखते हैं। हम पुराने शहर में बनी ऐतिहासिक हवेलियों को देखने के लिए हम भूल भुलैया जैसी गलियों में पहुँचे। गाइड के मार्गदर्शन में बढ़ते हुए हमने भी पटवों की हवेली, सागर सिंह की हवेली और नथमल की हवेली देखी। ये हवेलियाँ करीब 300 साल पुरानी हैं। ये हवेलियाँ देखने में अद्भुत हैं। ये हवेलियाँ गर्मियों में ठंडी और जाड़ों में गर्म रहती हैं। प्रश्न नंबर एक है, किलों और हवेलियों में क्या अंतर है? तो बच्चों, हमने किले और हवेलियाँ लगभग देखी हैं। किले मजबूत पत्थरों की मोटी दीवारों से अधिकतर ऊंची जगह पर बनाए जाते हैं, जबकि हवेलियाँ समतल स्थान पर बनाई जाती हैं और किलों की अपेक्षा कम मजबूत होती हैं। प्रश्न नंबर दो है, अधिकतर हवेलियाँ पुराने शहरों में ही बनाई गई है, क्यों? क्योंकि हवेलियों में रहने, हवेलियाँ जो थी वो रहने के लिए बनाई जाती थी और गांव या शहर के बीचों बीच लोग रहना पसंद करते थे, इसलिए पुराने शहरों में ये बनाई गई थी। प्रश्न नंबर तीन, ऐसा क्यों होता है कि हवेलियाँ गर्मियों में ठंडी और जाड़ों में गर्म रहती हैं? तो ऐसा इसलिए होता होगा क्योंकि हवेलियों में मिट्टी व चूने के पत्थर का इस्तेमाल किया जाता था तथा जाली झरोखे बनाते समय धूप, दिशा, हवा आने का ध्यान रखा जाता था और उन्हीं को ध्यान में रखकर ये हवेलियाँ बनाई गई हैं, जिससे गर्मियों में ठंडी और जाड़ों में गर्म रहती हैं। प्रश्न नंबर चार है, गाइड का कार्य है पढ़ना, पढ़ाना, मार्गदर्शन करना, हवेली बनाना। तो इसमें ख ऑप्शन सही है, मार्गदर्शन करना। प्रश्न नंबर पाँच है, पुराने शहर की हवेलियाँ कितनी पुरानी थी? सौ वर्ष, दो सौ वर्ष, तीन सौ वर्ष। तो इसमें तीसरा ऑप्शन ग का सही है, तीन सौ वर्ष। प्रश्न नंबर छः है, ऐतिहासिक शब्द का अर्थ बताकर वाक्य में प्रयोग कीजिए। ऐतिहासिक का अर्थ है इतिहास से संबंधित। हल्दी घाटी का युद्ध एक ऐतिहासिक घटना है। प्रश्न नंबर सात है, दिए गए अनुच्छेद को संकेतों द्वारा पूरा कीजिए। घोंसला, पेड़, गाना, मजे, गौरैया, घन, घर, रोशनदान, एक, ये संकेत दे रखे हैं। अब हम इस कहानी में बीच में इनको भर देंगे। एक दिन दो गौरैया सीधी घर के अंदर घुस गई और रोशनदान पर जा बैठी। दोनों बड़े मजे से गाना गा रही थी। एक ने नीचे देखा और चींची करने लगी। वह उड़कर पेड़ पर जा बैठी जहां उसका घोंसला था। तो इस तरह से हमने इन संकेतों को खाली जगह में भर दिया है और ये हमारा कार्यपत्रक नंबर बावन पूरा होता है। आगे के कार्यपत्रक देखने के लिए बच्चों जुड़े रहिए हमारे चैनल से और हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर से सब्सक्राइब कीजिए और दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। धन्यवाद।